खुद से इस कदर प्यार हो जाए कि सुबह उड़ते ही एक्सराइज करने का मन करें बहुत स्ट्रेंद्स मिलती है जब खुद को मिरर में देख कर कहें कि मैं परफेक्ट हूँ और खुद में कुछ भी चेंज करने का मन ना करें लिसन तो यूर बॉड़ी मींज एक्सराइज भी वो करें जिसे करके आप गुड फिल करते हैं दूसरों की तरफ ना देखें कि वो क्या कर रहे हैं अपनी स्ट्रेंथ पहचाने and do something what you love to do and eat something what you love to eat आप में से बहुत से लोग जानना चाहते हैं कि पूरा वीक में कौन-कौन से वर्काउट्स करती हूँ तो Tuesday is a day in which I give exercise to my arms and also do cardio In today's workout there are four pack of exercises In each pack there are four exercises Two for arms and two cardio exercises जैसा कि मैंने पहले बताया है कि exercise शुरू करने से पहले हम करेंगे warm-up तो warm-up में मैं आज 25 squats भी कर रही हूँ और पहली exercise शुरू करेंगे bicep curl bicep curl है पहली exercise 15 repetitions लगाएंगे और 15 repetitions ही लगाएंगे shoulder press के उसके बाद लेंगे 30 second break 30 second break लेने के बाद दो exercises करूँगी मैं कार्डियो की जिसमें 100 high knees प्लास 12 पुश अप्स होंगे और उसके बाद 30 सेकिंड का ब्रेक लोंगी और इनी एक्सेसाजिस के दो सेट लगाने के बाद में लोंगी एक मिनट का ब्रेक काडियो को मैं अपने वर्क आउट में इस लिए इन्वल्फ करती हूँ क्योंकि काडियो करने से हमारा ब्रेथ रेट हाइ होता है और बार बार ब्रेथ रेट का हाई होना लो होना जादा कैलरी करता है आप लोग मुझे एडवाइस करते हैं कि मैं पानी बैट कर पिया करूँ जब हम एक गलास या उससे दादा पानी खड़े होकर पीते हैं तो वो नीज को हाम करता है दो या तीन सिप पीने से कुछ खास फरक नहीं पड़ता बाट यू लव मी और आपका कंसर्न देखा तो लीजिए अब से बैट कर ही पानी पियेंगे सेकिंड पैक की पहली एक्सराइज है फ्रंट रेजिस 24 फ्रंट रेजिस यानि की 12 फ्रंट रेजिस लगाऊंगी विद इच हैंड 15 ट्राइसेप किक बैक देन 30 सेकिंड का ब्रेक ट्राइसेप किक बैक दोनों आम्स या सिंगल आम के साथ भी लगाई जा सकती है आम्स की सारी एक्सराइजेज लूज स्किन को टोन करती हैं स्टार्टिंग में आपको मसल पेन हो सकता है बड़ जैसे जैसे बॉड़ी यूस्टू होती है आपका स्टैम्ना भी बढ़ने लगता है और इसी सेट के कार्डियो में है 50 जंपिंग जैक्स और 15 स्लो बर्पीस मेरी बॉड़ी इन सारी एक्सराइजेज की यूस्टू हो चुकी है लेकिन आज भी जब मैं कोई नई एक्सराइज ट्राइज करती हूँ तो मुझे मसल पेन हो जाता है अगर आपको भी मसल पेन की प्रॉब्लम आती है तो आप गरम धूद में हल्ती डाल कर पी सकते हैं हॉट वटर से नहा सकते हैं और चाहें तो एक दिन एक्सराइज का स्किप भी कर सकते हैं फिर्स्ट एक्सराइज ओफ थर्ड पैक इस फिफटीन कल क्रॉषर अन फिफटीन छेस्ट प्रेस ये एक्सराइज नॉर्मली योगा मैट पे भी की जा सकती हैं आप इसको किसी बेंच पर कर सकते है मैं stepper पर कर रही हूँ इन सारी exercises में कोशिश यही रहती है कि elbow lock रहे क्योंकि अगर elbow lock नहीं होगी तो bicep या tricep पर pressure ठीक से नहीं पड़ेगा और इस सेट के cardio में हैं 100 fire feet और दूसरी exercise abs के लिए है with the help of stability ball इस workout में arms की हर exercise के दो-दो सेट और दो-दो सेट ही cardio के लगा रही हूँ इस पूरे workout को करने में 45-50 minutes का time लग जाता है अभी fourth pack की first exercise 15 upright toes and 15 ही लगाउंगी में back flies और इस सेट के cardio में मैंने 50 step up लगाए है और 20 downward dog knee bend exercises के लगाउंगी इस exercise को 10-10 बार दोनों लेक से करूंगी लगाउंगी लगाउंगी लास्ट में टाइम आता है बॉड़ी को रिलाक्स करने का और चाइल्ड पोस में 2-3 मिनट रहने से आपका ब्रेथ यट भी नीचे आ जाता है और आप रिलाक्स फिल करते हैं और आज के हेल्दी मील के लिए पैन में डाला है हाफ टीस्पून ऑफ ओयल मश्रूम डाल दिये हैं कटे हुए और कैप्सिकम डाली है बारी कटी हुई सॉल्ट ब्लैक पिपर अब थोड़ दिर इनको सौटे करेंगे और इनको प्लेट में निकाल लेंगे अब उसी पैन में फिर से थोड़ा सा ओयल डालके दो एक्स डालूंगी मैं प्लैक पिपर एड़ कर दिया है इसको अच्छे से फैन्ट लेंगे और इसका ओमलेट बनाएंगे जिन वेजिस को हमने सौटे किया था अब हम उनको इसके ओपर डाल देंगे और ढगकर एक से देड़ मिनट तक पकाएंगे सबजियों को कच्छा खाने की आदत बनाएं हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती हैं और क्रंची वेजिटेबल्स का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है वीडियो में कुछ कमी लगती हो तो प्लीज लेट मी नो और अगर अच्छी लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब टो माई चैनल हमीशा याद रखें आपका प्यार और आपके कॉमेंट्स मुझे मोटिवेशन देते हैं तो आज की वीडियो में बस इतना ही see you in the next वीडियो till then bye take care and stay healthy